तो भाई सभी को हेलो। आज मैं बात करूंगा सबसे गर्मा गर्म टॉपिक। ये सवाल बार बार पूछते हैं, बहुत बार पूछते हैं लोग, IISc में प्लेसमेंट्स कैसी हैं। और जो लोग ये सवाल पूछते हैं मुझे उम्मीद है कि वो IIT और IISc में कंफ्यूज्ड हैं। अदरवाइज़ कोई मतलब नहीं बनता है। मतलब अगर आपको IISc नहीं मिल रहा है तब तो इस सवाल का मतलब ही नहीं है। मैं टारगेट करूंगा मेजरली पहले MTech, क्योंकि IISc के अंदर डोमिनेंट जो स्ट्रीम्स हैं वो पीजी स्ट्रीम्स हैं, MTech, PhD, UG programme अभी रिसेंटली स्टार्ट हुआ है मैथमेटिक्स एंड कंप्यूटिंग में, उसका अभी लोगों को इतना पता भी नहीं है। और उसके अलावा फिर अंडरग्रेड कोर्सेज हैं बीएससी या फिर पीजी में एमएससी, और भी काफ़ी कोर्सेज होंगे, लेकिन डोमिनेंट जो कोर्सेज हैं वो लोग जानना चाहते हैं MTech और PhD के बारे में। जब PhD की बात करते हैं तो लोगों को काफ़ी हद तक क्लियर होता है कि वो क्या चाहते हैं और क्यों IISc आ रहे हैं। जो भी प्लेसमेंट्स के बारे में पूछता है वो मेजरली MTech के बारे में पूछ रहा है। पहले तो मैं सिंपल केसेस हैंडल करता हूँ। सिंपल केसेस मतलब अगर तो कोई है जिसको सिर्फ और सिर्फ प्लेसमेंट से मतलब है कि भाई हमें तो MTech करनी है और उसके बाद ज़िंदगी भर गधा मेहनत करवा लो हमसे, किसी कंपनी में नौकरी लगवा दो, वहाँ पर हम लगे रहेंगे, अगर तो वैसा पॉइंट ऑफ व्यू है तो फिर IISc मत आओ, क्योंकि प्लेसमेंट्स आपको किसी भी दूसरे कॉलेज में मिल जाएंगी। IIT में मिल जाएगी, ट्रिपल IT Hyderabad में बहुत अच्छी प्लेसमेंट्स होती है, मैं खुद हूँ वहाँ से। IISc से भी आपकी प्लेसमेंट हो जाएगी, अच्छी प्लेसमेंट हो जाएगी, लेकिन ये प्लेसमेंट फोकस्ड कॉलेज नहीं है। प्लेसमेंट्स हो जाती हैं, वो एक डिफरेंट बात है ऑब्वियसली। अब IISc है तो प्लेसमेंट ख़राब होगी वो तो मतलब नहीं बनता है, लेकिन उसी प्लेसमेंट के लिए आपको बहुत ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी IISc के अंदर। यहाँ पर टिपिकल MTech नहीं होती है, कोर्सेज बहुत हार्ड रहते हैं। ऑलमोस्ट हर कोर्स में कुछ मैथ कंपोनेंट हो सकता है या फिर research कंपोनेंट तो हमेशा ही रहता है। इतना सिंपल कोर्स स्ट्रक्चर इधर नहीं है MTech का कि आप आए, आपने किताब पढ़ी, क्लासेस लगाई, एग्ज़ाम दिए और हो गया। काफ़ी ज़्यादा एफर्ट है इधर कोर्सेज क्लियर करने में। अच्छे अच्छे स्टूडेंट्स जो हैं वो अच्छा स्कोर नहीं कर पाते हैं। आपको अगर सिर्फ प्लेसमेंट ही लेनी है तो आपको क्यों इतनी मेहनत करनी है? एक IT company में जॉब चाहिए, सिर्फ एक सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट की नौकरी चाहिए आपको। और मैं ये computer science point of view से बात कर रहा हूँ, बाकी ब्रांचेस का मुझे बहुत ज़्यादा आइडिया नहीं है, पर एक्सटेंड किया जा सकता है बाकी ब्रांचेस पे भी। अगर आपको सिर्फ प्लेसमेंट चाहिए तो कहीं और जाइए, आराम से दो साल बिताइए और ईजी प्लेसमेंट पाइए। बात करते हैं दूसरे ईजी केस की। अगर कोई बहुत ही क्लियर है कि उसे तो कंपनी वंपनी में जॉब नहीं करनी है, उसके गोल्स क्लियर हैं कि वो आगे जाकर PhD करना चाहता है और फाइनली एकेडमिक्स में या फिर किसी research पोजीशन पर किसी कंपनी में ज्वाइन करना चाहता है, तो सोचने की ज़रूरत ही नहीं है, आंख बंद करके आप IISc ज्वाइन कर सकते हो। MTech के दौरान आपको थोड़ा बहुत research एक्सपीरियंस हो जाता है और उसके बेसिस पर आपके लिए काफ़ी आसान हो जाता है IISc में PhD परस्यू करना, या फिर अगर किसी को लगता है कि वो कहीं और से PhD परस्यू करना चाहता है, आउटसाइड इंडिया जाना चाहता है, तो वो भी काफ़ी आसान हो जाता है। मतलब एक्सट्रीमली ईजी। किसी दूसरे कॉलेज में जाते हैं और वहाँ पर आपने कुछ research वर्क नहीं किया है, ऐसा नहीं है कि तो आपको नहीं मिलेगी PhD, कहीं पर भी मिल जाएगी, लेकिन बेटर है कि आपके पास एक research एक्सपोजर हो, उससे आपके दिमाग में भी क्लैरिटी होती है, मुझे किस तरह की चीज़ें पसंद हैं, मैं किस तरह के फील्ड में आगे PhD परस्यू करना चाहता हूँ, क्योंकि PhD एक और लंबा कमिटमेंट है। MTech के दौरान ये बेनिफिट मिल जाता है IISc में, एक research पेपर पब्लिश करने में स्टार्ट से लेकर एंड तक किस किस तरह के चैलेंजेस आते हैं। अगर किसी का गोल काफ़ी क्लियर है कि मुझे तो आगे PhD परस्यू करनी है, तो सोचने की ज़रूरत ही नहीं है। IISc versus IIT और थोड़ा सा इस तरह का अगर कन्फ्यूजन चल रहा है तो IISc is no brainer. अब बात आती है कि क्या आप किसी दूसरे कॉलेज से MTech करने के बाद PhD नहीं पा सकते? नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। मैंने ट्रिपल IIT Hyderabad से MTech किया था, उसके बाद मैं यहाँ आया, मुझे ऐसा कोई इशू नहीं आया। लेकिन काफ़ी स्टूडेंट्स को आता है, काफ़ी स्टूडेंट्स ज्वाइन करते हैं PhD और उसके बाद काफ़ी डिफ़िकल्टीज फेस करते हैं। हर कैंडिडेट अलग होता है, तो बेटर है कि आपके पास थोड़ा सा research एक्सपोजर हो। फिर हम आते हैं थोड़े से कॉम्प्लिकेटेड केस पे कि यार मुझे पता नहीं है कि मुझे आगे क्या करना है। हो सकता है कि मैं सिर्फ कंपनी में एक जॉब करना चाहूँ, या फिर हो सकता है मैं आगे एकेडमिक्स में जाना चाहूँ, आगे research करना चाहूँ, PhD परस्यू करना चाहूँ। देखो यार, उस केस में ये आ जाता है कि अगर तो आपको कुछ ऐसी चीज़ सीखने की चाहत है, ऐसी चीज़ करने की चाहत है जो बाकी लोग नहीं कर रहे हैं, बाकी लोग नहीं सीख पाएंगे अपनी MTech के दौरान, अगर आपके अंदर नॉलेज की भूख है, अगर आपके अंदर असली काम की भूख है, अगर आप असली computer science को जानना चाहते हो, IISc is the place, no doubt. आपको यहाँ पर हो सकता है कि वो सीखने को ना मिले जो सिर्फ एक टिपिकल प्लेसमेंट फोकस्ड चीज़ है। For example intensive competitive coding, सिर्फ इम्प्लीमेंटेशन, वो कोर्स की रिक्वायरमेंट अगर है तो वो होगा, नहीं है तो वो नहीं होगा। फिर बात आती है कि ओके आपका वो पॉइंट तो वीक रह जाएगा। देखो वो पॉइंट इतना इंपॉर्टेंट है ही नहीं। कॉम्पिटिटिव कोडिंग बहुत ही बेसिक चीज़ है, बहुत ही बेसिक इंस्टिंक्ट होती है हमारी। अगर आपको इंटरेस्ट है आप वो खुद से कर सकते हो, वो एज अ हॉबी की जा सकती है। मैंने कभी कॉम्पिटिटिव कोडिंग नहीं की। बेसिक गीक्स फॉर गीक्स जैसी वेबसाइट से देख करके ओके किस तरह के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, किस तरह से किसी प्रॉब्लम को हम टारगेट करते हैं, कोई भी इंटरव्यू क्रैक करने में सक्षम था। अगर सिर्फ प्लेसमेंट ही टारगेट है तो आप खुद से एक दो महीना पढ़ करके, यार IISc में आए हो, इतना दिमाग सबके अंदर होता है कि वो खुद से प्रिपेयर कर सकता है। और अपने कोर्स वर्क में आप ऑलरेडी इतनी डिफिकल्ट प्रॉब्लम्स को हैंडल कर रहे हो, तो आपका इंटेलेक्ट जो कि है ऑलरेडी रेडी है, आप ट्रेंड हो सिंपल कोडिंग और इस तरह के प्रॉब्लम्स करने के लिए।
हाँ, अगर कॉम्पिटिटिव कोडिंग में ही बिल्कुल वो है कि नहीं यार मुझे तो उसी में फोड़ना है, तो वो थोड़ा एफर्ट मांग सकता है। तो किसी भी कैंपस में कराया नहीं जाता, वो उस कैंपस का कल्चर हो सकता है। For example triple I T Hyderabad में कल्चर था, क्योंकि कल्चर है तो स्टूडेंट्स करते हैं और सेपरेटली खुद अपने शौक के लिए करते हैं, तो वो आप यहाँ भी कर सकते हो, वो कोई इतनी बड़ी बात नहीं है। ऑन कैंपस प्लेसमेंट की बात करें, एवरेज आई थिंक कुछ 25 लाख सीटीसी शायद इतना कंपनीज ऑफर करती हैं। कंपनीज बहुत ज़्यादा आती हैं, बहुत ही ज़्यादा आती हैं, अभी तक आ रही हैं पिछले 2-3 महीने से। डेढ़ सौ, दो सौ कंपनीज ऐसा लग रहा है जैसे आ चुकी होंगी, हर दूसरे दिन एक ईमेल आता रहता है। लेकिन कंपनीज जिन प्रोफाइल्स के लिए आती हैं वो ज़रूरी नहीं है कि प्योर डेवलपमेंट प्रोफाइल हो, यूजुअली एनालिटिक्स या फिर थोड़े से एक डिफरेंट रोल के लिए होता है, क्योंकि यहाँ पर जो क्राउड है उसको कोडिंग बहुत ही सिंपल चीज़ है, उसमें कुछ मज़ा नहीं है। अगर आपको एक डेवलपमेंट रोल पर ही जाना है उसके लिए फिर आपने MTech की क्यों, उसके लिए तो B.Tech भी इनफ है। सिर्फ आपने B.Tech की कमी पूर्ति करने के लिए MTech की, वो तो कोई मतलब नहीं बनता है। तो रोल्स जो हैं यूजुअली यहाँ पर डिफरेंट होते हैं, कुछ बहुत ही इंटरेस्टिंग रोल्स भी आ जाते हैं। कुछ तो एक कंपनी का रोल आया था, वो डायरेक्टली सीईओ के साथ काम करने के लिए कैंडिडेट चाहते थे और उसको आई थिंक 45 लाख बेस कुछ ऐसा दे रहे थे, एक ही कैंडिडेट चाहिए था उनको। पता नहीं मुझे कोई हायर हुआ या नहीं हुआ उस रोल पर। मिनिमम जो बेस होगा 15 लाख 18 लाख कुछ इस तरह का रहता है, 25 28 I think thirty six, thirty six C T C भी देखा था मैंने किसी कंपनी का। उनमें से आपकी किसी में प्लेसमेंट हो जाती है तो बढ़िया है, उसके बाद आपको ऑफ कैंपस कुछ और बेटर देखना है तो सही है, और अगर उनमें नहीं होती है तो ऑफ कैंपस एनीवे हो जाएगी। इतनी कैपेबिलिटी तो आपको ये कॉलेज वैसे ही दे देता है। मुद्दे की बात यह है कि अगर कंफ्यूज्ड हो और आपको सिर्फ एक नॉर्मल प्लेसमेंट रिलेटेड चीज़ से कुछ ज़्यादा सीखना है, वो ज़्यादा क्या होगा? वो ज़्यादा रियल पढ़ाई होगी, वो रियल Computer Science होगी, वो सिर्फ रटे रटाए कोर्सेज नहीं होंगे, वो आपको एक्चुअली कंप्यूटर साइंटिस्ट बनाने वाले कोर्सेज होंगे। आप बोलोगे कि यार ये कोडिंग वोडिंग तो क्या ही है, ये तो बच्चों का खेल है, ये कोई चीज़ है, ये करूँ मैं। उसके बाद आप इतने इंडिपेंडेंट हो जाते हो कि कोई भी किसी भी तरह की प्रॉब्लम आपको मिले, वो ऑर्गेनाइजेशन में मिल रही है या आउट ऑफ ऑर्गेनाइजेशन मिल रही है, तो आप उसको खुद से अकेले सॉल्व कर सकते हो। वो कैपेबिलिटी, टेक्निकल कैपेबिलिटी ही ज़रूरी नहीं है, वो काइंड ऑफ एक सॉफ्ट स्किल है कि कोई भी नई प्रॉब्लम है जिसके बारे में मुझे नहीं पता है, उसको कैसे हैंडल करना है, मैं क्या पढ़ूँ, क्या सीखूँ, कितना एफर्ट डालूँ सिर्फ उस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए। अगर आपके पास फॉर एग्जांपल कोई स्टार्टअप आइडिया है तो आपके अंदर काफ़ी कॉन्फिडेंस होगा उसको एग्जीक्यूट करने का। मैं ये तो नहीं कहूँगा कि भाई ओके आपने MTech कर लिया आप तो चलो जी स्टार्टअप खोलते हैं, लेकिन अगर आप बहुत श्योर हो कि ये इस चीज़ पर तो मुझे काम करना है, आप काफ़ी पैशनेट हो उस चीज़ को लेकर, उस आइडिया को लेकर, तो बहुत आसान हो जाता है आपको, क्योंकि ऑलरेडी इतनी डिफ़िकल्ट चीज़ें यहाँ कर चुके हो। तो आपको लगता है कि जब वो की जा सकती हैं तो ये भी किया जा सकता है। अगर आपको दोनों ऑप्शंस खुले रखने हैं along with earning all that knowledge कि हाँ मैं प्लेसमेंट में भी जा सकता हूँ, हो सकता है कि मुझे research अच्छा लग गया तो मैं आगे PhD परस्यू करना चाहता हूँ, उसके लिए भी IISc बेस्ट है। फिर बात आ जाती है कि यार मुझे थोड़ा सा वो है कि पता नहीं मैं हैंडल कर पाऊँगा या नहीं कर पाऊँगा। अगर तो वो वाला डर है तो उस केस में फिर आप थोड़ा लाइट चूज़ करो, क्योंकि ऐसे भी लोग आते हैं कि उन्होंने IISc चूज़ किया और एक साल में उन्होंने ड्रॉप कर दिया। तो अगर आपको लग रहा है कि नहीं यार शायद मैं नहीं कर पाऊँगा, वैसे तो ये एक थोड़ा सा कंफ्यूजिंग स्टेटमेंट हो जाता है, क्योंकि जब तक आप करते नहीं हो, जब तक आपके आसपास एक फ्रेंड सर्कल नहीं होता है जो उन्हीं स्ट्रगल से गुजर रहा है, तब तक आपको पता भी नहीं लगता है कि आपकी कैपेबिलिटी क्या है। फिर भी अगर आपके बहुत ही बैड एक्सपीरियंसेस रहे हैं पास्ट में और आप एक सेफ सा ऑप्शन चूज़ करना चाहते हो, तो आप कोई non I I S C college choose कर सकते हो कि चलो यार हम एक लाइट सी एम टेक करेंगे और उस लाइट एम टेक के दौरान हम डिफ़िकल्ट कोर्सेज हैंडल करने की कोशिश करेंगे। क्या हमको वो समझ आ रहे हैं, ओके क्या मैं ये हैंडल कर सकता हूँ, क्या इस तरह की प्रॉब्लम्स मुझे अच्छी लग रही हैं, हाँ मुझे अच्छी लगी, अब इस लर्निंग के बेसिस पे मैं आगे PhD के लिए अप्लाई करता हूँ। वो PhD आप IISc में कर सकते हो या कहीं और कर सकते हो। PhD के बाद क्या अपॉर्चुनिटीज़ होती हैं, किस तरह के करियर्स चूज़ किए जा सकते हैं, वो मैं बार बार बोलता ही रहता हूँ। आपको अगर अपनी लाइफ पर कंट्रोल चाहिए, आप वो कंट्रोल किसी और कंपनी को नहीं देना चाहते हो, तो PhD is the thing. In short यही है। मैं ये वीडियो ख़त्म करूँगा एक इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट के साथ। जो एडमिशन नोटिस है IISc में एमटेक और PhD के लिए आ चुका है थर्टी फर्स्ट जनवरी को, वो मैं लिंक डाल दूँगा, आप देख सकते हो। अगर आपको लग रहा है कि किसी कोर्स में आपको इंटरेस्ट है, आप उस कोर्स के बारे में सर्च करो, उस फील्ड के बारे में सर्च करो और IISc में कौन लोग काम कर रहे हैं उस फील्ड पे, उनके बारे में सर्च कर सकते हो और ऑन बेसिस ऑफ that आप अपना डिसीजन ले सकते हो कि चलो एमटेक या PhD के लिए अप्लाई करते हैं। एमटेक PhD के लिए अब क्या-क्या रिक्वायरमेंट्स होती हैं, विदाउट एमटेक PhD होता है या नहीं होता है, आपके पास गेट स्कोर होना चाहिए नहीं होना चाहिए, क्या बिना गेट स्कोर के एडमिशन हो जाता है, वो सारी बातें मैं नहीं बताऊंगा, वो सारी बातें यार ऑनलाइन पड़ी हुई हैं। I don't know ये सवाल मुझसे पूछे भी क्यों जाते हैं, ये सब आप गूगल करोगे आपको मिल जाएगा। इतने सारे रिसोर्स हैं, वेबसाइट्स हैं, ये लिंक मैं डालूंगा, इसमें भी आपको पीडीएफ मिल जाएगा जिस पे पूरी की पूरी डिटेल्स दी होंगी, आप खुद पढ़ लेना उनको, वो सारी बातें मैं नहीं बताऊंगा। छोटी सी और बात बता देता हूँ, B.Tech के बारे में काफ़ी पूछा जाता है कि IISc ने B.Tech स्टार्ट किया है मैथमेटिक्स एंड कंप्यूटिंग में। देखो यार, मुझे उसका एग्जैक्ट कोर्स तो नहीं पता है कि क्या स्ट्रक्चर है, लेकिन जहाँ तक मुझे उम्मीद है वो IISc स्टाइल का B.Tech रहेगा। मतलब उसके अंदर क्योंकि मैथमेटिक्स ऑलरेडी लिखा हुआ है तो computer science होगा और विद हैवी मैथमेटिक्स ज़रूर होगा, क्योंकि IISc में मैथमेटिक्स के बिना बात नहीं होती है। आपको काफ़ी लकी होना पड़ता है कि आप विदाउट स्ट्रॉन्ग बैकग्राउंड स्ट्रॉन्ग मैथ्स बैकग्राउंड यहाँ पर कोई चीज़ हैंडल कर पाओ। लेकिन जितना मैं देख पा रहा हूँ वो बहुत ही स्ट्रॉन्ग कोर्स है, वो टिपिकल B.Tech नहीं है। Study tracks have been designed in mathematics, artificial intelligence and machine learning, computational science, theoretical computer science, quantum computing, signal processing, computational biology and mathematical finance. Students can opt for research industry projects. Students can obtain an MTech degree by taking an additional year of course and project credits. बहुत ही फ्लेक्सिबल सा कोर्स लग रहा है और बहुत इंटरेस्टिंग कोर्स लग रहा है मुझे। करंटली जितनी भी चीज़ों के बारे में बात होती है, ए आई, एम एल, क्वांटम, वो सब आपको पढ़ने को मिल जाएगा। और उसके बाद अगर आप चाहते हो कि जी हमें एम टेक डिग्री भी चाहिए, साथ में एक साल और कोर्स आप लेकर के वो भी ले सकते हो। लास्ट ईयर में आप चाहो तो research एक्सप्लोर कर सकते हो या फिर इंडस्ट्री प्रोजेक्ट, डिपेंडिंग ऑन आपका क्या इंटरेस्ट है। I don't know how much of the coding component will be there, लेकिन वो बेसिक रिक्वायरमेंट है Computer Science की, तो डेफिनेटली बेसिक कोर्सेज तो रहेंगे। उन कोर्सेज को सीखने के बाद उस पर आप खुद से ग्रो कर सकते हो। चार साल बहुत ज़्यादा होते हैं यार सेल्फ लर्निंग के लिए। अगर आप इस माहौल में रहोगे और आपके अंदर सीखने की चाह है तो बहुत ज़्यादा है, मतलब खा जाओगे आप कोर्सेज को। कोडिंग वोडिंग ये खुद से कर ही सकते हैं। तो ओवरऑल ये कोर्स मुझे काफ़ी इंटरेस्टिंग लग रहा है। कॉलेजेस में जिस तरह की B.Tech करवाई जाती है डेफिनेटली उससे डिफरेंट है। I don't know अभी कितना अपडेट हो गया है B.Tech का सिलेबस जो पढ़ाया जाता है दूसरे कॉलेजेस में, बट आई एम श्योर ये मैथमेटिक्स एंड कंप्यूटिंग है तो फॉर श्योर इसके अंदर मैथ्स कंपोनेंट रहेगा जो आपको दूसरी जगह पर देखने को नहीं मिलता है। मैथ नहीं जानते हो तो भाई बहुत सिंपल चीज़ें कर सकते हो आप। Computer Science में एडवांस्ड चीज़ें करने में चैलेंजेस आते हैं जो मुझे आज तक आते हैं। बस थोड़ा स्किल सेट डेवलप हो गया है, इतना ज़्यादा मैथ ना जानते हुए भी मैं एटलीस्ट उस चीज़ को समझ पाता हूँ, इंट्यूशन ले पाता हूँ। वो एक ओवर द ईयर्स इतने सारे काम करने के बाद हो गया है। लेकिन अगर मैं आज अपने पास्ट को एडवाइस देना चाहूँ, करियर पाथ में डिफरेंट चूज़ करता। मेरे पास अगर ऑप्शन होता ये मैथमेटिक्स एंड कंप्यूटिंग चूज़ करने का, तो मैं डेफिनेटली ये चूज़ करता। अलग-अलग लोगों की अलग-अलग चॉइसेस हो सकती हैं। आज मुझे लगता है कि हाँ, मैं फॉर श्योर ये चूज़ करना चाहता। बस मैं इसके साथ ये वीडियो ख़त्म करूँगा। आई होप मैंने कुछ हद तक इस सवाल को टच किया होगा, placements at IISc। वक्त बहुत कम होता है यार मेरे पास, ज़्यादा मैं वक्त नहीं निकाल पाता हूँ इन्फॉर्मेशन देने के लिए या फिर यूट्यूब के लिए। मैं कोशिश करता हूँ कि कमेंट्स में आंसर कर दूँ क्योंकि बहुत ज़्यादा काम रहता है। जैसा कि मैंने वीडियो में भी कहा, IISc में आपको सभी को काफ़ी मेहनत करनी पड़ती, इतनी ईजीली यहाँ डिग्री नहीं मिलती आपको। तो आपको अगर चैलेंजेस फेस करने में मज़ा आता है, अगर आप चाहते हो ज़िंदगी में कुछ बढ़िया उखाड़ना, बजाय कि बस जी खाली मस्ती कर ली, टाइम पास कर लिया, B.Tech हो रहा है अपने आप से, MTech हो रहा है अपने आप से, अगर वैसा नहीं है तो IISc चूज़ करें। अभी वीडियो को करते हैं ख़त्म। बाय, टाटा, पता नहीं फिर कब मिलेंगे।